हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dipankar, welcome to photography tips Hindi. और इस वीडियो में मैं रिव्यू करूंगा Tamron S P one fifty to six hundred M M F five to six point three D I V C U S D G two lens का। तो यहाँ पे ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि इस वीडियो में इस लेंस का introduction, specification, compatibility, lens optics और build quality, vibration compensation, auto focus performance, image quality और भी बहुत कुछ बहुत ही डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो वीडियो लास्ट तक देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना। अगर आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो Tamron S P one fifty to six hundred M M F five to six point three D I V C U S D G two Tamron का Nikon, Canon और Sony A mount camera compatible ultra telephoto zoom lens है, जिसको Tamron ने इंट्रोड्यूस किया था 2016 में। बेसिकली ये अपग्रेडेड वर्जन है Tamron S P one fifty to six hundred M M F five to six point three D I V C U S D G one lens का, जिसको Tamron ने इंट्रोड्यूस किया था 2013 में। तो यहाँ पे एस पी का मतलब Tamron का super performance lens design 150 to 600 mm इस लेंस का फोकल लेंथ रेंज, जो कि आपका A P S C camera के साथ आपको अप्रॉक्स 225 टू 900 mm का फील्ड ऑफ व्यू आपको मिल जाएगा। यहाँ पे f5 to 6.3 इस लेंस का मैक्सिमम एपर्चर रेंज, यानी कि आपको 150 mm में जो मैक्सिमम एपर्चर मिलेगा वो है 5 और 600 mm में आपको जो मैक्सिमम एपर्चर मिलेगा वो है 6.3। यहाँ पे DI का मतलब Tamron का डिजिटली इंटीग्रेटेड डिज़ाइन, VC यानी कि Tamron का Vibration Compensation टेक्नोलॉजी, USD यानी कि अल्ट्रासोनिक साइलेंट ड्राइव और यहाँ पे G2 यानी कि जनरेशन 2। तो यहाँ पे जो सारे लेंस रिलेटेड टर्म्स है जैसे कि S P, D I, V C, U S D और भी जो सारे लेंस optics या टेक्नोलॉजीज इस लेंस में यूज़ किया गया है वो मैं इस वीडियो का कंस्ट्रक्शन और Build Quality पार्ट में डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। तो यहाँ पे इस लेंस का जो मिनिमम फोकस डिस्टेंस है वो है 2.2 मीटर यानी कि अप्रॉक्स 7.2 फीट। यहाँ पे जो मैक्सिमम मैग्निफिकेशन रेशियो है वो है one is to three is to nine और यहाँ पे जो मिनिमम एपर्चर रेंज है वो है F thirty two to forty. और यहाँ पे ए पी एस सी और फुल फ्रेम बॉडी में इस लेंस का जो एंगल ऑफ व्यू है वो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे 150 टू 600 mm ये जो फोकल लेंथ रेंज है वो wildlife या बर्ड फोटोग्राफी के लिए एक बहुत ही बढ़िया फोकल लेंथ रेंज होता है। चलिए आपको इस लेंस का फोकल लेंथ रेंज या एंगल ऑफ व्यू का थोड़ा बहुत आइडिया मैं आपको दे देता हूँ। तो अभी आप स्क्रीन में जो व्यू देख रहे हैं वो Nikon D seven five double zero और Nikon eighteen to fifty five M M lens का 18 mm का व्यू है। अब मैं इसी कैमरा में Tamron one fifty to six hundred M M G two lens को लगा के इस पॉइंट पे जूम करूंगा। तो अब आप जो व्यू देख रहे हैं वो Nikon D seven five double zero और Tamron one fifty to six hundred M M G two lens का 150 mm का व्यू है। इसके बाद मैंने जूम किया 200 mm में, इसके बाद 250 mm, इसके बाद 300 mm, इसके बाद 350, 400 mm, 450 mm, 500 mm और फाइनली यहाँ पे 600 mm। तो आई थिंक आपको Telephoto रीच का थोड़ा बहुत अंदाज़ा मिल चुका है। यहाँ पे टैमरॉन ने इस lens में इसके प्रीवियस वर्जन G1 से design, build quality, lens optics, auto focus performance, vibration compensation और भी बहुत कुछ इम्प्रूवमेंट्स किए हैं, जो कि हम इस वीडियो के आने वाले पार्ट्स में डिटेल में जानेंगे। तो अगर यहाँ पे इस lens की COMPATIBILITY की बात करें तो ये lens Tamron ने स्पेशली डिज़ाइन किया है Nikon के एफ माउंट, Canon का ई एफ और ई एफ एस माउंट और sony के ए माउंट, एफ पी एस सी और फुल फ्रेम कैमरास के लिए। पर आप विथ लेटेस्ट फर्मवेयर अपडेट और एडाप्टर को यूज़ करके इस lens को आप Nikon के जेड माउंट और Canon के E O S R mount mirrorless camera में भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप विथ एडाप्टर इस lens को आप sony के ई माउंट कैमरास में भी यूज़ कर सकते हैं, पर यहाँ पे Performance में थोड़ा सा डिग्रेडेशन आपको देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे इस lens का जो sony ए माउंट वर्जन है वो विदाउट वीसी के साथ आता है। यहाँ पे इस lens में इलेक्ट्रॉनिक डायाफ्राम कंट्रोल सिस्टम आपको देखने को मिलता है, यानी कि जो एपर्चर ब्लेड है वो इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल होता है और इसलिए यहाँ पे बहुत ही प्रिसाइज या बहुत ही एक्यूरेट डायाफ्राम या एपर्चर कंट्रोल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डायाफ्राम सिस्टम होने के कारण Nikon का पुराना एफ माउंट के जो कैमरास है जो कि इलेक्ट्रॉनिक डायाफ्राम लेंसेज को सपोर्ट नहीं करता है, उन सारे कैमरास के साथ ये lens कॉम्पेटेबल नहीं है। अगर यहाँ पे इस lens का कंस्ट्रक्शन और BUILD QUALITY की बात करें तो ये lens बहुत ही well build and well balanced designed lens है। यहाँ पे Tamron ने इस lens में इसके प्रीवियस वर्जन G1 से डिज़ाइन में काफ़ी सारे इम्प्रूवमेंट्स किए हैं। प्रीवियस वर्जन G1 में जो प्लास्टिक lens बैरल था उसको यहाँ पे अपग्रेड करके मेटल बैरल दिया गया है और यहाँ पे थ्रू आउट lens बैरल आपको मॉइस्चर और डस्ट रेजिस्टेंट कंस्ट्रक्शन और टोटली लीक प्रूफ सीलिंग आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि ये lens से टोटली वेदर सील्ड है। अगर यहाँ पे इस lens की वेट की बात करें तो इस lens का वेट है अप्रॉक्स 2000 ग्राम, जो कि इसका प्रीवियस वर्जन G1 से स्लाइटली ज़्यादा है। और यहाँ पे lens हुड को ऐड करके lens को फुल्ली एक्सटेंड करके lens का जो मैक्सिमम लेंथ है वो है अप्रॉक्स 440 mm। Lens का फ्रंट पोर्शन में आपको lens का मैक्सिमम डायमीटर देखने को मिलेगा जो है अप्रॉक्स 108 मिलीमीटर। और यहाँ पे फ्रंट पोर्शन में आपको कर्व्ड सरफेस डिज़ाइन देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो lens का फ्रंट थ्रेड डायमीटर है वो है 95 mm, यानी कि आप इस lens का फ्रंट पार्ट को एक 95 mm यूवी फिल्टर से कवर कर सकते हो।
यहाँ पे lens का जो फ्रंट पार्ट है वो अप्रॉक्स 80 मिलीमीटर लॉन्ग है और इसके ठीक पीछे आपको lens का जूम रिंग आपको देखने को मिलेगा जो कि टेक्सचर्ड रबर से ब्यूटीफुली कवर्ड है। Lens का जो जूम ऑपरेशन है वो काफ़ी स्मूथ है और lens को 150 से 600 तक ले जाने पे जूम रिंग को आपको ऑलमोस्ट 120 डिग्री या आपका हाथ को ऑलमोस्ट दो बार ट्विस्ट करना पड़ता है। और इसलिए हैंडहेल्ड सिचुएशन में जब आप कोई सब्जेक्ट को 150 mm में फ्रेम करते हैं और उसके बाद उसको जूम करके 600 तक ले जाते हैं तो शेक के वजह से आपको फिर से 600 mm में रिफ्रेम करना पड़ सकता है। ये जो lens है वो एक्सटर्नल zoom lens है, यानी कि जब आप जूम करते हो तो इनर lens बैरल एक्सटेंड होता है और यहाँ पे 150 से 600 तक जूम करने में जो इनर lens बैरल है वो अप्रॉक्स 80 मिलीमीटर एक्सटेंड होता है। जूम रिंग का रबर ग्रिप के ठीक पीछे आपको lens का फोकल लेंथ के मार्किंग्स आपको देखने को मिलता है जो कि बहुत ही वेल विजिबल है और यहाँ पे जूम रिंग के ठीक पीछे lens ग्रिपिंग को रोकने के लिए एक जूम लॉक भी दिया गया है, पर यह जूम लॉक सिर्फ 150 mm में lens को लॉक करता है। मगर यहाँ पे इस lens में टैमरॉन का जो फ्लेक्स जूम लॉक मैकेनिज्म है उसको यूज़ करके आप जूम रिंग को किसी भी पोजीशन में या किसी भी फोकल लेंथ में बहुत ही क्विकली लॉक कर सकते हैं। इसके लिए बस आपको lens का जूम रिंग को किसी भी पोजीशन में या किसी भी फोकल लेंथ में सामने की तरफ पुश करना पड़ेगा और ये जूम रिंग उस पोजीशन में या उस फोकल लेंथ में लॉक हो जाएगा और फिर से इसको अनलॉक करने के लिए आपको बस जूम रिंग को स्लाइडली पीछे की तरफ पुश करना पड़ेगा। यहाँ पे lens के जूम रिंग के पीछे जो फिक्स पोर्शन है उसके पीछे आपको lens का मैनुअल फोकस रिंग देखने को मिलेगा जो कि जूम रिंग की तरह टेक्सचर रबर से ब्यूटीफुली कवर्ड है। यहाँ पे ये जो मैनुअल फोकसिंग रिंग है वो बहुत ही स्मूथ है और ये lens मैनुअल फोकस ओवरराइड को भी अलाउ करता है। यहाँ पे मैनुअल फोकस रिंग के ठीक पीछे आपको lens में चार कंट्रोल स्विच देखने को मिलेगा जो कि आप शूटिंग करने के टाइम बहुत ही आसानी से आपके लेफ्ट हैंड के थंब से एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो फर्स्ट स्विच है वो है फोकस लिमिटर स्विच। बेसिकली ये दिया गया है फोकस हंटिंग को मिनिमाइज करने के लिए। अगर आप इस स्विच को फुल में सेट करके रखते हो तो lens इसका मिनिमम फोकस डिस्टेंस से इन्फिनिटी तक फोकस के लिए कैपेबल होगा। अगर आपसे आपका सब्जेक्ट का डिस्टेंस 10 मीटर या उससे ज़्यादा है तो आप इसको 10 मीटर से इन्फिनिटी में रख सकते हैं। और अगर आपका सब्जेक्ट 2.2 मीटर यानी कि इस lens का मिनिमम फोकस डिस्टेंस से 10 मीटर के अंदर है तो आप इसको 2.2 मीटर टू 10 मीटर में सेट करके रख सकते हैं। यहाँ पे जो सेकेंड स्विच आपको देखने को मिल रहा है वो है auto focus manual focus switch और आप अगर इसको एफ में सेट करके रखते हो तो आपका lens Auto focus करेगा और इसके साथ साथ आप मैनुअल फोकस रिंग को रोटेट करके मैनुअल फोकस भी कर सकते हैं क्योंकि ये lens मैनुअल फोकस ओवरराइड को अलाउ करता है।
और अगर आप इसको एम एफ यानी कि मैनुअल फोकस में सेट करके रखते हो तो lens आपका Auto focus नहीं करेगा। और यहाँ पे इसके बाद आपको VC यानी कि vibration compensation on off switch देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे VC का थ्री अलग अलग मोड सिलेक्ट करने का और एक स्विच आपको देखने को मिलेगा, जिसके बारे में हम इस वीडियो का Vibration Compensation सेक्शन में डिटेल में जानेंगे। यहाँ पे इसके बाद इस lens में कंट्रोल स्विच के ठीक पीछे आपको एक मेटल का rotating removable tripod collar mount आपको देखने को मिलेगा, जो कि लाइट वेट मैग्नीशियम से बना हुआ है। और यहाँ पे इस lens का जो खास बात है, यहाँ पे जो ट्राइपॉड कॉलर माउंट का फुट है वो Arca Swiss tripod head compatible है। यहाँ पे ट्राइपॉड कॉलर माउंट को lens के साथ टाइट या लूज करने के लिए ट्राइपॉड कॉलर के ऊपर एक वेल टेक्सचर्ड थंब स्क्रू भी दिया गया है और इसका ऑपरेशन भी काफ़ी स्मूथ है और इम्प्रूव्ड है इसके प्रीवियस वर्जन lens से। यहाँ पे lens के ऊपर आपको एक फोकस डिस्टेंस इंडिकेटर भी देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे इस lens का जो माउंट है वो मेटल माउंट दिया गया है। यहाँ पे आपको SP का मार्किंग्स देखने को मिलेगा, यानी कि टैमरॉन इसको कहते हैं सुपर Performance lens. और टैमरॉन का जो नया SP सीरीज़ का lens है वो टेक्नोलॉजिकली और भी ज़्यादा रिफाइंड है और आपको बहुत ही superior optical performance in series के लेंसेज के साथ आपको मिलता है। और यहाँ पे lens के बैक पोर्शन में ये जो warm captivating glow luminous gold ring आपको देखने को मिल रहा है, वो बेसिकली नया SP सीरीज lens का सिंबल है, यानी कि ये lens सिंबल ऑफ एक्सीलेंस या वेल इंजीनियर्ड डिज़ाइन को डिनोट करता है। और यहाँ पे lens के फ्रंट और बैक पोर्शन में आपको रबर गैस्केट सीलिंग भी देखने को मिल जाता है। तो अगर यहाँ पे ओवरऑल Build Quality की बात करें तो Build Quality के मामले में ये lens मुझे बहुत ही अच्छा लगा। यहाँ पे इस प्राइस पॉइंट में इस कैटेगरी के अंदर जो सारे सुपर Telephoto lens मार्केट में मिलता है उन सारे लेंसेज से इस lens का Build Quality मुझे सबसे अच्छा लगा। और यहाँ पे इस lens का Build Quality में जो मेन एडवांटेज है, ये lens टोटली वेदर सील्ड है, जो कि बर्डिंग या wildlife photography के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। Lens के साथ आपको एक reverse mountable cylindrical lens hood भी मिल जाता है, जिसका क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है। अगर यहाँ पे lens का ऑप्टिकल कंस्ट्रक्शन या LENS ELEMENTS की बात करें तो इस lens में आपको 13 ग्रुप्स में 21 एलिमेंट्स देखने को मिलता है, जिसमें से आपको 3 LD यानी कि लो डिस्पर्शन ग्लास देखने को मिल जाएगा, जो कि लाइट की क्रोमेटिक एब्रोशन को रिड्यूस करने के लिए यूज़ किया जाता है। यहाँ पे lens का फ्रंट सरफेस में आपको फ्लोरिंग कोटिंग का प्रोटेक्शन भी मिल जाता है, जो कि वाटर एंड ऑयल रिपेलेंट होता है। और अगर आपका lens का फ्रंट सरफेस में डस्ट, डर्ट, मॉइस्चर या फिंगरप्रिंट्स पड़ता है तो वो विदाउट डैमेज इजीली क्लीन हो जाता है। यहाँ पे इमेज में घोस्टिंग और फ्लेयर को रिड्यूस करने के लिए इस lens में ई बैंड यानी कि extended bandwidth and angular dependency coating और यहाँ पे बी बी ए आर यानी कि ब्रॉडबैंड एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग दिया गया है।
और इसलिए आपको बहुत ही high contrast, sharp and clean image आपको इस lens के साथ मिल जाता है। तो यहाँ भी Image Quality कैसा है उसके बारे में हम इस वीडियो का Image Quality सेक्शन में डिटेल में जानेंगे। इस lens का अगर VC यानी कि Vibration Compensation Performance की बात करें तो Tamron क्लेम्स करता है कि इस lens में आपको 4.5 स्टॉप्स ऑफ Vibration Compensation मिलता है अकॉर्डिंग टू CIPA। इस lens में आपको VC का तीन अलग अलग मोड्स भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो VC मोड वन है वो बेसिकली स्टैंडर्ड VC मोड है और आप इस VC मोड वन को स्टेबल व्यू फाइंडर इमेज या जनरल पर्पस ऑफ photography के लिए यूज़ कर सकते हैं और आपको काफ़ी अच्छा स्टेबलाइजेशन इफेक्ट्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो VC मोड टू है वो बेसिकली पैनिंग ऑपरेशन के लिए दिया गया है, यानी कि जब आप किसी मूविंग सब्जेक्ट को पैन करके शूट कर रहे हो तब आप VC मोड टू में रख के शूट कर सकते हो। और यहाँ पे जो VC मोड थ्री है ये यहाँ पे अल्टीमेट Vibration Compensation मोड है, यानी कि इस lens का मैक्सिमम Vibration Compensation यानी कि जो 4.5 स्टॉप ऑफ Vibration Compensation मिलता है वो आपको इस मोड पे ही देखने को मिलेगा। पर यहाँ पे VC मोड थ्री में Vibration Compensation तभी एक्टिव होगा जब आप कैमरा का शटर बटन को हाफ प्रेस करेंगे और ये Vibration Compensation तभी काम करेगा जब आप शटर बटन को फुल्ली प्रेस करके फोटो खींचेंगे। यहाँ पे VC मोड थ्री का जो एडवांटेज है, आप इस VC मोड थ्री में सबसे लोएस्ट पॉसिबल शटर स्पीड में आपको शेक फ्री शार्प इमेज आपको मिलेगा, यानी कि मैक्सिमम VC का Performance इस मोड पे ही आपको मिलेगा। पर जब आप व्यू फाइंडर पे अपना सब्जेक्ट को फ्रेम कर रहे हैं तो इस टाइम VC एक्टिव ना होने के कारण आपका व्यू फाइंडर व्यू स्टेबल नहीं होगा, यानी कि ये शेक करेगा। और आप जब VC मोड थ्री में किसी मूविंग सब्जेक्ट को शूट कर रहे हो तो आपको जो फाइनल इमेज मिलेगा वहाँ पे आपको फ्रेम शिफ्ट का इशू देखने को मिल सकता है, यानी कि आप जिस फ्रेम में शटर बटन को क्लिक किए थे आपको थोड़ा सा डिफरेंट फ्रेम देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे ये जो फ्रेम शिफ्ट का इशू है वो काफ़ी सारे इमेजेस में मुझे देखने को मिला। तो मैं आपसे रिकमेंड करूँगा कि अगर आप किसी मूविंग सब्जेक्ट को शूट कर रहे हैं या पैन करके किसी मूविंग सब्जेक्ट को शूट कर रहे हैं तब आप VC मोड टू को ही यूज़ करें। और जब आप हैंड हेल्ड सिचुएशन में बहुत ही ज़्यादा लो लाइट में या बहुत ही कम शटर स्पीड में किसी स्टेडी सब्जेक्ट को शूट कर रहे हैं उस टाइम आप मैक्सिमम VC का Performance पाने के लिए आप VC मोड थ्री का यूज़ कर सकते हैं। तो अगर यहाँ पे इस lens का VC का ओवरऑल Performance की बात करूँ तो Tamron ने इसके प्रीवियस वर्जन G1 से इस lens में Vibration Compensation में बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स किया है और आप बहुत ही आसानी से हैंडहेल्ड सिचुएशन में बहुत ही कम शटर स्पीड में शेक फ्री शार्प इमेज इस lens के साथ ले पाएंगे। पर मैं Nikon 200 to 500 mm lens को करीब पाँच साल से यूज़ कर रहा हूँ और इन दोनों lens का इमेज स्टेबलाइजेशन का अगर मैं कंपेयर करूँ तो Nikon 200 to 500 mm lens का जो VR का Performance है वो मुझे इस lens से बेहतर महसूस हुआ। यहाँ पे आप Tamron का टैप इन कंसोल डिवाइस को यूज़ करके VC मोड वन को कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं।
तो अब अगर इस lens का Auto focus Performance की बात करें तो इस lens में जो Auto focus है उसको कंट्रोल करता है Tamron का यूएसडी यानी कि अल्ट्रासोनिक साइलेंट ड्राइव मोटर, जो कि एक्सीलेंट रिस्पॉन्सिवनेस के लिए जाना जाता है। तो अगर यहाँ पे इस lens का ओवरऑल Auto focus Performance की बात करें तो इस lens का जो Auto focus है वो काफ़ी फास्ट, साइलेंट और इसका प्रीवियस वर्जन जी वन से काफ़ी इम्प्रूव्ड मुझे लगा। और आपको ऑल ओवर फोकल लेंथ में और अच्छा लाइटिंग कंडीशन में एक फास्ट Auto focus Performance इस lens में आपको देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों लो लाइट कंडीशन में या कभी-कभी इवन गुड लाइटिंग कंडीशन में मुझे फोकस हंटिंग या फोकस फ्रीजिंग का इशू भी देखने को मिला और इसलिए मेरा बहुत सारा अच्छा शॉट्स भी मिस हुआ। एज ए एग्जांपल अगर आप इस फोटो को देखेंगे, यहाँ पे white breasted kingfisher frog catch किया हुआ था। यहाँ पे जो लाइटिंग कंडीशन था वो बहुत ही अच्छा था और आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ब्यूटीफुल ग्रीन बैकग्राउंड भी है और यहाँ पे सब्जेक्ट से मेरा डिस्टेंस अप्रॉक्स थर्टी फीट्स था। पर यहाँ पे जब मैं फोकस पॉइंट को बर्ड के ऊपर रख के मैं फोकस करने का ट्राई कर रहा था तो lens बहुत ही ज़्यादा हंट कर रहा था। इवन मैं फोकस पॉइंट को जिस बैम्बू के ऊपर बर्ड बैठा है वहाँ पे ले जाके भी फोकस करने का ट्राई किया था पर फोकस नहीं हुआ। तो मैं मैनुअल फोकस रिंग को रोटेट करके मैनुअली फोकस को एडजस्ट करने ही वाला था पर बर्ड उड़ गया। तो ऐसे इश्यूज मुझे कभी-कभी देखने को मिला और कभी-कभी यहाँ पे फोकस ट्रैकिंग करने के टाइम फोकस लॉस होने का इश्यूज भी देखने को मुझे मिला था। और इन सारे इश्यूज़ को मिनिमाइज़ करने के लिए lens में दिया गया जो फोकस लिमिटर ऑप्शंस है वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। यहाँ पे फोकसिंग में इस lens में जो खास बात मुझे लगा वो है फोकसिंग एक्यूरेसी, जो कि बहुत ही अच्छा है और एक बार आपका सब्जेक्ट के ऊपर फोकस लॉक होने पे ये बहुत ही एक्यूरेटली आपका सब्जेक्ट को फोकस करता है और जिसके लिए आपको बहुत ही शार्प इमेज मिलता है। तो अगर यहाँ पे ओवरऑल Auto focus Performance की बात करें तो यहाँ पे Auto focus Performance काफ़ी अच्छा है और आपको मोस्ट ऑफ द टाइम बहुत ही फास्ट और एक्यूरेट Auto focus Performance देखने को मिल जाएगा और आप बहुत ही आसानी से किसी मूविंग सब्जेक्ट को या बर्ड्स को उड़ते हुए कैप्चर कर पाएंगे। आप यहाँ पे फोकस हंट को मिनिमाइज करने के लिए फोकस लिमिटर ऑप्शंस को यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली आप यहाँ पे इस कैटेगरी का या इस प्राइस पॉइंट के Telephoto zoom lens के Auto focus Performance को किसी Telephoto प्राइम के Auto focus Performance से कंपेयर नहीं कर सकते। पर आप अगर इसका प्रीवियस वर्जन जी वन से अपग्रेड कर रहे हैं या सिग्मा 150-600mm contemporary version से इस lens का Auto focus Performance काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे Nikon 200 to 500 mm lens से इस lens का Auto focus Performance कितना अच्छा है या कितना बुरा है उसके ऊपर मैं अभी कमेंट नहीं कर रहा हूँ।
क्योंकि मैं इन दोनों lens का बहुत ही डिटेल कंपैरिजन वीडियो बहुत ही जल्दी बनाने वाला हूँ और इसके लिए मैं इन दोनों lens को साइड बाय साइड और भी ज़्यादा टेस्ट करूँगा। मैं बेसिकली इस lens को मेरा Nikon D seven five double zero में ए एफ सी मोड में सिंगल नाइन और ग्रुप एरिया एफ मोड में टेस्ट किया हूँ और मैं मेरा ओपिनियन उस हिसाब से ही बता रहा हूँ। तो यहाँ पे डिफरेंट कॉपीज़ में या डिफरेंट माउंट या डिफरेंट मॉडल के कैमरे में जब आप इसको यूज़ करेंगे तो यहाँ पे परफॉर्मेंस थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकता है। तो आप में से जो लोग इस lens को डिफरेंट माउंट में या डिफरेंट बॉडीज़ में रेगुलरली यूज़ करते हो, वो इस lens के बारे में अपना ओपिनियन नीचे कमेंट में बता सकते हो। इसमें जो लोग इस lens को नया खरीदने वाले हैं उन लोगों को एक ब्रॉड आइडिया मिलेगा। अभी तक जो सर इमेजेस आपको दिखाया और अभी दिखाने वाला हूँ वो सारे एकदम out of the camera totally unprocessed image है। मैं बस रॉ फोटो को sixteen is to nine aspect ratio पे क्रॉप करके जेपैग में सेव करके इस वीडियो में ऐड किया हूँ। इन सारी इमेजेस का एडिटेड वर्जन देखने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं। तो अगर यहाँ पे इमेज शार्पनेस की बात करें तो शार्पनेस के मामले में ये lens मुझे बहुत ही अच्छा लगा और आप ऑल ओवर फोकल लेंथ में बहुत ही शार्प इमेज इस lens के साथ ले पाएंगे। स्पेशली 300 से 500 के फोकल लेंथ के रेंज में आपको बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। यहाँ पे 600 mm में f6.3 में भी आपको बहुत ही बढ़िया शार्पनेस ऑफ इमेजेस मिल जाएगा, स्पेशली फ्रेम के सेंटर पोर्शन में। पर यहाँ पे f7.1 से f11 aperture range के अंदर 600 mm में मुझे बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिला। As a regular user of Nikon 200 to 500 mm lens, यहाँ पे Tamron 150 to 600 mm G2 में जो एक्स्ट्रा 100 mm Telephoto रीच मिलता है उसमें बहुत ही नोटिसेबल और बहुत ही बेहतर फेदर डिटेल्स हमें देखने को मिला, जो कि इस lens का एक बहुत ही बढ़िया एडवांटेज है। यहाँ पे 600 mm में जो Image Quality है या जो परफॉर्मेंस है वो आपको डेफिनेटली बेहतर देखने को मिलेगा इसके प्रीवियस वर्जन G1 से। यहाँ पे क्रोमेटिक एब्रेशन को रिड्यूस करने के लिए lens में तीन लो डिस्पर्शन ग्लास भी आपको देखने को मिल जाता है। पर दोस्तों यहाँ पे ऑल ओवर फोकल लेंथ में स्पेशली 600 mm के कुछ इमेजेस में मुझे लैटरल क्रोमेटिक एब्रेशन देखने को मिला। अगेन ये भी इन कैटेगरी के सारे Telephoto zoom lens में कॉमन चीज़ है। मेरा Nikon 200 टू 500 mm के कुछ कुछ इमेजेस में भी मुझे देखने को मिलता है और आप इसको पोस्ट प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में बहुत ही इजीली करेक्ट कर पाएंगे। तो अब अगर डिस्टॉर्शन की बात करें तो Telephoto zoom lens में पिनक्यूशन डिस्टॉर्शन बहुत ही कॉमन है और आपको इस lens का ऑल ओवर फोकल लेंथ के इमेजेस में भी थोड़ा बहुत पिनक्यूशन डिस्टॉर्शन आपको देखने को मिल जाता है। पर आप wildlife या बर्ड फोटोग्राफी में जनरली इसको नोटिस नहीं कर पाएंगे और ये wildlife photography में ज़्यादा इशूज़ वाली बात भी नहीं है। इमेज में घोस्टिंग, फ्लेयर या रिफ्लेक्शन को रिड्यूस करने के लिए lens में आपको ई बैंड कोटिंग और B B A R coating देखने को मिलता है। और मैं जितना इस lens को यूज़ किया हूँ मुझे इमेजेस में ज़्यादा कोई रिफ्लेक्शन या घोस्टिंग या फ्लेयर देखने को नहीं मिला। तो मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि फ्लेयर या रिफ्लेक्शन को मिनिमाइज़ करने के लिए ऑलवेज lens के साथ दिया गया जो lens हुड है उसको ऑलवेज यूज़ करें। अगर यहाँ पे विग्नेट की बात करूँ तो मैं बेसिकली इस lens को क्रॉप सेंसर बॉडीज़ में ही यूज़ किया हूँ और मुझे कुछ खास विग्नेट का इश्यूज देखने को नहीं मिला। यहाँ पे lens में आपको नाइन राउंडेड एपर्चर ब्लेड देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल बैकग्राउंड बोके प्रोड्यूस करता है। तो अगर यहाँ पे ओवरऑल Image Quality की बात करें तो इस प्राइस पॉइंट में ये lens ऑप्टिकली बहुत ही वेल Performance देता है। मैं Nikon 200 to 500 mm lens के साथ इस lens के Image Quality के कंपैरिजन के बारे में अभी कुछ डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि इन दोनों lens के Image Quality का कंपैरिजन के लिए मैं अलग सा डेडिकेटेड वीडियो बनाऊँगा। तो अब अगर lens की प्राइस की बात करूँ तो lens का जो एमआरपी है वो है one lakhs twenty thousand and nine hundred rupees, पर आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन मार्केट्स में वन लैक्स के अंदर ये lens मिल जाएगा। और यहाँ पे जो प्राइस है वो बहुत ही ज़्यादा वेरी करता है, तो मैं इस lens का Nikon, Canon और sony माउंट के अमेज़न और फ्लिपकार्ट लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, अगर आप चाहे तो उस लिंक पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे इस lens का अदर एसेसरीज जैसे कि lens कोट, यूवी फिल्टर्स, Tamron का टैप इन कंसोल डिवाइस का अमेज़न और फ्लिपकार्ट लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए है, अगर आप चाहे तो वहाँ पे जाके खरीद सकते हैं। सो, अगर यहाँ पे lens का ओवरऑल Performance की बात करें तो इस प्राइस पॉइंट में ये lens जो Performance देता है वो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। स्पेशली अगर आप बर्ड या wildlife फोटोग्राफर है या अगर आप स्पोर्ट्स शूटर है तो यहाँ पे ये जो 150 to 600 mm versatile focal length आपको मिलता है वो आपको बहुत ही बढ़िया एडवांटेज देता है। इस lens का जो जो चीज़ मुझे सबसे बेहतर लगा वो है फर्स्ट इसका सॉलिड Build Quality एंड इसका वेल बैलेंस्ड डिज़ाइन, जो कि आपका हाथ में एक बहुत ही सॉलिड और प्रीमियम फील्स देता है। और ये lens टोटली वेदर सील्ड है, तो अगर आप बहुत ही रफ कंडीशन में शूट कर रहे हैं तो डस्ट, डर्ट, मॉइस्चर या वाटर ड्रॉपलेट से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। यहाँ पे ऑब्वियसली इन कैटेगरी के Telephoto zoom lens के Image Quality को आप किसी Telephoto प्राइम के Image Quality से कंपेयर नहीं कर सकते, पर इस प्राइस पॉइंट में ये lens जो Image Quality देता है या इमेज का जो शार्पनेस है वो बहुत ही अच्छा है और इजीली इसका सेम कैटेगरी के Telephoto zoom lens के Image Quality से कॉम्पीट कर सकता है। यहाँ पे lens का Auto focus और वीसी का जो Performance है वो भी काफ़ी अच्छा है और आप बहुत ही इजीली हैंड हेल्ड सिचुएशन में किसी मूविंग सब्जेक्ट को या बर्ड्स को उड़ते हुए कैप्चर कर पाएंगे। सो ओवरऑल मेरे हिसाब से इस प्राइस पॉइंट में बर्ड या wildlife शूटर के लिए ये एक बहुत ही वैल्यू फॉर मनी lens है। तो आप लोगों का इस lens रिलेटेड जो जो सारे इंक्वायरीज था आई थिंक आपको इस वीडियो में उसका आंसर मिल चुका है। वीडियो आपको कैसा लगा उसका फीडबैक नीचे कमेंट पे ज़रूर देना अगर आपका कोई भी सवाल है आप नीचे कमेंट में कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। इस टाइप के वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत और टाइम लगता है, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर ज़रूर करना। आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता है किसी और वीडियो में।